भारतीय रेल की पटरियाँ उत्तर से लेकर दक्षिण और पूरब से लेकर पश्चिम तक पूरे देश में फैली हुई हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि ट्रेन लेट हो गई है या फिर ट्रेन का सफ़र लेट लतीफ भरा होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में कुछ ऐसी ट्रेन है जिनकी स्पीड बहुत तेज है? भारत की सबसे तेज स्पीड से चलने वाली ट्रेन की स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा है। क्या आप जानना चाहोगे तो बने रहिए इस वीडियो के अंत में। तो आइए जानते हैं कि भारत की सबसे तेज़ी से चलने वाली टॉप फाइव ट्रेन कौन सी है। भारतीय रेलवे दुनिया के सबसे बड़े और सबसे तेज रेलवे में से एक है, जिसकी टोटल कैपेसिटी हर दिन 15 लाख से भी ज़्यादा यात्रियों को ले जाने की है। भारत सरकार ने आने वाले दिनों में देश में सेमी high speed train और हाई स्पीड बुलेट ट्रेन शुरू करने का फैसला किया है। खैर, प्रेजेंट की बात करें तो भारतीय ट्रेन स्पीड रिस्ट्रिक्शन और पुराने बुनियादी ढांचे के कारण ज़रूरत से ज़्यादा स्लो स्पीड से चलती है। अगर एक बार नई और बेहतर रेल लाइन बिछाई गई तो फिर अलग अलग रूटों पर हाई स्पीड ट्रेन चलने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसको लेकर सरकार काफ़ी चीज़ें भी कर रही है। हालाँकि फ़िलहाल देश में ऐसी कई ट्रेन हैं जो काफ़ी स्पीड से चलती हैं, जिनके बारे में बहुत ही कम लोगों को जानकारी होगी। नंबर एक पर है Vande Bharat Express. रेल मित्र ऐप के मुताबिक Vande Bharat Express फ़िलहाल में भारत की सबसे तेज यात्री ट्रेन है। इसकी टॉप स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा है। यह ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी और दिल्ली से कटरा के बीच चलती है। मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद ये ट्रेन लॉन्च की गई है। इस ट्रेन में यात्रियों के लिए कई सुविधाएँ मुहैया कराई गई हैं। इसे देश में हाईटेक ट्रेन माना जाता है। इस ट्रेन की खासियत ये है कि सभी डिब्बों में स्टेनलेस स्टील की कार बॉडी होती है, जिसमें sliding foot step on board train control computer और रिमोट मॉनिटरिंग के साथ ऑटोमेटिक दरवाजे लगे होते हैं। फ़िलहाल भारत में वंदे भारत दो रूट पर चलती है। पहली शताब्दी दिल्ली से वाराणसी के लिए और दूसरी दिल्ली से कटरा के लिए जाती है। वंदे भारत का किराया 1630 से लेकर तीन हज़ार रूपए तक है। नंबर दो पर आती है गतिमान एक्सप्रेस। साल 2016 में लॉन्च हुई गतिमान एक्सप्रेस को उस समय तक भारत की सबसे तेज ट्रेन के रूप में जाना जाता था, जब तक कि Vande Bharat Express लॉन्च नहीं हो गई। इस ट्रेन की टॉप स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा है। यह दिल्ली से Jhansi के बीच चलती है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से उत्तराखंड के बुंदेलखंड में स्थित Jhansi के बीच चलने वाली गतिमान एक्सप्रेस देश की दूसरी सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है। इस ट्रेन से दिल्ली Jhansi रूट पर पड़ने वाले सारे स्टेशन तक बहुत कम समय में पहुँचा जा सकता है। गतिमान एक्सप्रेस में वीआईपी ट्रीटमेंट मिलता है। यात्रियों को फूल और चॉकलेट देकर स्वागत किया जाता है। यह निश्चित रूप से भारत की सबसे शानदार ट्रेनों में से एक है। नंबर तीन पर आती है नई दिल्ली भोपाल Shatabdi express. नई दिल्ली भोपाल Shatabdi express भारतीय रेल नेटवर्क में हाई प्रायोरिटी वाली ट्रेन में से एक है। नई दिल्ली और रानी कमलापति स्टेशन के बीच चलने वाली Shatabdi express भी देश की बेहद पॉपुलर ट्रेन है। 2016 में गतिमान एक्सप्रेस के लॉन्च होने से पहले तक यह ट्रेन लंबे समय तक भारत की सबसे तेज ट्रेन बनी रही थी।
इसकी टॉप स्पीड 150 किलोमीटर प्रति घंटा है। यह ट्रेन नई दिल्ली से हबीबगंज के बीच चलती है। यहाँ पानी से लेकर हर तरीके के नाश्ते और खाने की व्यवस्था है। नंबर चार पर आती है मुंबई नई दिल्ली rajdhani express. Rajdhani express train भारतीय रेल में हाई प्रायोरिटी वाली ट्रेन में से एक है। उस समय भी मुंबई नई दिल्ली rajdhani express भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेनों में से एक है। इस ट्रेन की टॉप स्पीड 140 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसके अलावा एक और ट्रेन है नई दिल्ली कानपुर Shatabdi express, जो 140 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलती है। यहाँ पानी से लेकर हर तरीके के नाश्ते और खाने पीने की व्यवस्था है। इन ट्रेन का रूट लंबा है। ये अपने स्पीड से तेरह किलोमीटर तक करीब तेरह घंटे में पहुँच जाती हैं। पहले इक्यानबे किलोमीटर प्रति घंटे की एवरेज स्पीड से ये ट्रेन की रफ्तार दिल्ली और मुंबई के बीच की दूरी को 15 घंटे और 40 मिनट में पूरी करती थी। नंबर पाँच पर आती है मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन। जापान की मदद से भारत सरकार Mumbai Ahmedabad high speed rail यानी बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। ऐसा अनुमान है कि 2024 तक ये ट्रेन पटरियों पर दौड़ने लगेगी। इसके लिए एकदम नया ट्रैक बिछाया जा रहा है। ये ट्रेन समुद्र के अंदर से भी गुजरेगी। हाई स्पीड ट्रेन की रफ्तार 320 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इस रूट पर 508 किलोमीटर की दूरी लगभग दो घंटे में ही पूरी हो सकेगी। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।